हेलो गाइस, यहाँ पे है आज मेरे पास Redmi का Note 13 5G phone. इस फ़ोन का दोस्तों आज मैं टॉप फीचर्स आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो आप अगर इस फ़ोन को बाय कर चुके हैं या फिर बाय करने का सोच रहे हैं तो ये वीडियो देख लीजिए, आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि इस फ़ोन में आपको MIUI version जो है 14 देखने को मिल जाता है और एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो यहाँ पे आपको 13 देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स इस फ़ोन में आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले फीचर्स मिल जाता है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पहला जो ऑप्शन है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, इसको ऑन कर लेना है आपका अगर ऑफ है तो। उसके बाद यहाँ पे देखिए माई थीम का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे तरह तरह का आपको थीम मिल जाता है। अप्लाई आप अगर करते हैं लॉक में इस तरीके से जलते रहेगा। और इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे सिग्नेचर का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप अगर ये वाला ऑप्शन ऑन करते हैं तो इस तरीके का आपको यहाँ पे दिखेगा हमेशा। ये वाला जो ऑप्शन है ना, इस पे आप अपने हिसाब से जो टाइप करना है टाइप कर दीजिए, यहाँ पे आपका वो चीज़ आ जाएगा। ये देखिए इसी तरीके का दोस्तों यहाँ पे आपको तरह तरह का एनालॉग का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे देखिए काफ़ी सारा ऑप्शन मिलता है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेट कर सकते हैं, जो कि फ़ोन को काफ़ी प्रीमियम बनाता है। नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स उसी के नीचे यहाँ पे नोटिफिकेशन इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड में जो इफेक्ट आ रहा है ना, उसे आप दोस्तों यहाँ पे सेट कर सकते हैं। जब भी नोटिफिकेशन आएगा इस तरीके से ब्लू लाइट दोनों तरफ से आएगा, या फिर रेड लाइट इस तरीके से आएगा, या फिर ये बबल वाला आप फीचर्स डाल सकते हैं फ़ोन में। उसी के नीचे गाइस यहाँ पे आपको एक राइज टू वेक का ऑप्शन मिल जाता है, ये आप ऑन कर लीजिएगा। इससे ये होगा कि फ़ोन आपका अगर टेबल पे पड़ा है, जैसे आप फ़ोन हाथ में लेते हैं तो स्क्रीन का जो लाइट है ना वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डबल टैप टू वेक और टर्न ऑफ स्क्रीन, इसे ऑन कर लीजिए। इससे ये होगा कि आपका स्क्रीन जब भी ऑफ है इस तरीके से डबल टैप कीजिएगा तो स्क्रीन का लाइट ऑन हो जाता है, फिर डबल टैप करने के बाद ऑफ हो जाता है। ये सारा फीचर्स दोस्तों जरूर इनेबल कर लीजिएगा, आपका काफ़ी काम में आएगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ग्लेंस फॉर एम आई, इस पर क्लिक करके यहाँ पे एग्री करके ये वाला ऑप्शन ऑन कर लीजिए। इससे ये होगा कि आपका स्क्रीन जब भी लॉक होगा यहाँ पे वॉलपेपर चेंज होते जाएगा। देखिए इस तरीके से आपका तरह तरह का वॉलपेपर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके नीचे दोस्तों यहाँ पे लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट है, तो स्क्रीन लॉक जब रहेगा किस तरीके का क्लॉक का स्टाइल चाहिए यहाँ पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स ये सेटिंग आप जरूर कर लीजिए, इस फोन में काफ़ी मस्त फीचर्स दिया गया है। सेटिंग ऑन करने के बाद यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है और स्क्रॉल अप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन मिल जाता है। रुकिए गाइस, यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो के मतलब सिर्फ वो फ्लोटिंग विंडो नहीं, यहाँ पे साइड बार का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस पर आप अगर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको इस तरीके का ऑप्शन आएगा ऑलवेज शो, और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक लाइन आ गया। तो ये आपका फ्लोटिंग विंडो ऑन हो गया है। इस तरीके से लाइन आता है। आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए, जैसे यहाँ पे देखिए YouTube में ओपन कर लिया तो भी ये लाइन गायब नहीं होगा। इसका क्या फीचर्स है ये अब आपको दिखा देते हैं। इस तरीके से स्वाइप आप राइट करते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारा एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है। आपको अगर पॉपअप चाहिए, इसका जो फ्लोटिंग विंडो पॉपअप है, तो इस तरीके से आप टैप कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए ये ओपन हो जाता है। आप यहाँ पे आप अगर चाहते हैं दूसरा यहाँ पे पॉपअप लाना तो यहाँ पे देखिए दो पॉपअप एक साथ यूज़ कर सकते हैं। ये छोटा हो गया, इस तरीके से डबल टैप करके आप यहाँ पे दो इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसमें सिर्फ ये फीचर्स नहीं है, ये दिखाता हूँ आपको। ये देखिए YouTube है और YouTube में इस तरीके से साइड बार करते हैं तो यहाँ पे एक अलग ऑप्शन ऑन हो जाता है, जिसमें यहाँ पे एक मस्त फीचर्स मिल जाता है, play video sound with screen off. आप अगर इस ऑप्शन पे ऑन कर देते हैं तो ये होगा कि आप अगर कोई गाना सुन रहे हैं वो ऑप्शन ऑन कर देते हैं तो स्क्रीन लॉक रहेगा तो भी गाना बजते रहेगा। YouTube में क्या होता है कि बैक कर देने के बाद कट जाता है, कटेगा नहीं, गाना बजते रह जाएगा। नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स इस फोन में आपको स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन मिल जाता है। सपोज मान लीजिए मेरे को यहाँ पे क्रोम है, इसका स्प्लिट स्क्रीन करना है, पहले ऑन कर लीजिए, होम बटन से काट दीजिए और यहाँ रिसेंट बार ओपन करने के बाद इस तरीके से टैप करके रखिए और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है स्प्लिट स्क्रीन का। इस तरीके से टैप कीजिएगा, स्क्रीन दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा और उसके बाद आपको जो एप्लीकेशन ऑन करना है इस तरीके से टैप कर दीजिए, स्क्रीन टोटली यहाँ पे दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। एक साथ आप दो काम आसानी से कर सकते हैं, जैसे आप Facebook चला लीजिए या फिर व्हाट्सअप चला लीजिए, एक टाइम में दोनों चल जाएगा। इस फोन में आपको अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारा फीचर्स मिलता है, जैसे कि थ्री फिंगर इस तरीके से स्वाइप डाउन करते हैं तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट आ जाएगा। इसके अलावा आपको अगर स्क्रीनशॉट लेना है, यहाँ पे देखिए पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन दोनों को जस्ट एक बार प्रेस कर दीजिए, इस तरीके से स्क्रीनशॉट आ जाता है। और गाइस आप अगर गेम खेलते हैं या फिर कोई ट्यूटोरियल वीडियो बनाते हैं यूट्यूब के लिए तो आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ज़रूरत पड़ता है। इस फोन में आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। इस तरीके से स्वाइप डाउन करने के बाद यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डर। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाता है, ढूंढ लीजिएगा। यहाँ पे मेरा स्क्रीन रिकॉर्डर है, इस पर टैप करने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पे पॉपअप आ जाता है। रेड वाला बटन प्रेस करने के बाद स्क्रीन रिकॉर्ड चालू हो जाता है और ये हाइड हो जाता है। ओके, हल्का जो हो गया ना वाटरमार्क का, ये हाइड हो गया है। उसके बाद आप कुछ भी कीजिएगा यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड होते रहेगा और आपको अगर स्टॉप करना है फिर से इस पर टैप कीजिए और इसे स्टॉप कर दीजिए। यहाँ पे कुछ इस तरीके का सेव हो जाता है। सेव होने के बाद यहाँ पे आप प्ले करके देख सकते हैं आप जो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड किए हैं। ये देखिए ये चालू हो गया है। और इतना ही नहीं गाइस, आपको अगर इसका अंदर का क्वालिटी वगैरह बढ़ाना है सेटिंग पे जाइए और यहाँ पे आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाता है जिसमें आप ऑडियो से लेके वीडियो क्वालिटी तक दोस्तों यहाँ पे आप बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स ये जो फ़ोन है सिक्स जी बी रैम का फ़ोन है और आपके पास भी अगर सिक्स जी बी रैम का फ़ोन है तो आपको अगर रैम बढ़ाना है तो क्या कीजिएगा ये देख लीजिए। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे सेटिंग में जाना है, सेटिंग में स्क्रॉल अप करते यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है एडिशनल सेटिंग। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद स्क्रॉल अप कीजिए और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है मेमोरी एक्सटेंशन, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं छः जी बी और आप ऐड कर सकते हैं। ओके, आप अपने हिसाब से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, इतना सारा ऑप्शन मिल जाता है, दो जी बी, चार जी बी, छः जी बी। अगर सिक्स जी बी मैं ऐड कर देता हूँ, फ़ोन को रिबूट करना पड़ेगा। टोटल जो मेरा फ़ोन है ट्वेल्व जी बी का हो जाएगा। काफ़ी तगड़ा गेम चलेगा आप अगर इस तरीके से गेम प्ले करते हैं तो। नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पावर बटन है डबल प्रेस करने के बाद फ्लैश लाइट ऑन कर सकते हैं, डबल प्रेस करने के बाद ऑफ कर सकते हैं। तो ये वाला फीचर्स दोस्तों आप ला सकते हैं अपने फ़ोन में। इसके लिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको सेटिंग ऑन करना पड़ेगा। सेटिंग ऑन करने के बाद स्क्रॉल अप कीजिए और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है additional setting. Additional setting on करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है गेसर शॉर्टकट। इस पर क्लिक करने के बाद काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे देखिए टर्न ऑन फ्लैश लाइट है, ये वाला ऑप्शन आपका अगर ऑफ है तो ऑन कर लीजिए। इससे ये होगा कि जब भी आप ये जो पावर बटन है डबल प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पे फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है, फिर डबल प्रेस कीजिएगा तो ऑफ हो जाता है। और एक चीज़ गाइस, यहाँ पे आप कुछ भी कर रहे हैं, यहाँ पे ये फिंगरप्रिंट सेंसर है, इस पर डबल टच करने के बाद कैलकुलेटर ओपन हो जा रहा है। ये कैसे हो रहा है, यहाँ पे देखिए इसी सेटिंग में आप अगर बैक करते हैं तो लास्ट ऑप्शन मिल जाता है डबल टैप फिंगरप्रिंट सेंसर। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इतना सारा ऑप्शन मिल जाता है, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, साइलेंट मोड भी कर सकते हैं। जैसे आप अगर ऑफिस में है या फिर कॉलेज वगैरह में है, ट्यूशन में है, आपको अगर साइलेंट करना है, ये जो फिंगर सेंसर है इस पर जस्ट टच कर देना है दो बार, फ़ोन जो है साइलेंट हो जाएगा और फिर डबल टच करने के बाद नॉर्मल मोड हो जाएगा। नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स होने वाला है जो फेस लॉक और फिंगरप्रिंट यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फेस लॉक तो ओपन हो जा रहा है, लेकिन यहाँ पे टिक है, एक पेज है, इसे स्वैप करने के बाद तब जाके दोस्तों यहाँ पे मेरा होम पेज में आता है। इसे आप ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे सेटिंग में जाइए और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाला ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे फेस लॉक है ना, इस पर क्लिक करने के बाद आपको पैटर्न डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है stay on lock screen after unlocking, इसे ऑफ कर दीजिए। इससे ये होगा कि स्क्रीन लॉक है और जैसे ही यहाँ पे फ़ोन हाथ में आता है फेस लॉक ओपन होते ही ये डायरेक्ट होम पेज में आ जाएगा, कोई भी पेज स्वाइप वगैरह नहीं करना पड़ेगा। ये देखिए डायरेक्ट यहाँ पे होम पेज में ऑन हो जा रहा है। इसी तरीके का एक फीचर्स यहाँ पे भी है कि फिंगरप्रिंट से जब लॉक ओपन करते हैं तो यहाँ पे प्रेस करना पड़ रहा है ये बटन, टच करने के बाद भी इस फ़ोन का लॉक ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिखाते हैं, सिंपली बैक कीजिए, फिंगरप्रिंट अनलॉक वाला ऑप्शन पे जाइए, यहाँ पे आपको पैटर्न डाल देना है और यहाँ पे देखिए फिंगरप्रिंट मेथड है ना, इस पर क्लिक करके टच है और प्रेस है। यहाँ पे अगर टच कर देते हैं तो हल्का टच करने के बाद ही यहाँ पे जो लॉक है ओपन हो जाता है। आप अगर प्रेस कर देते हैं तो यहाँ पे जितना भी टच कर लीजिएगा ये लॉक ओपन नहीं होगा, प्रेस कीजिएगा तब जाके ये ओपन होता है। सबसे पहले यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में जाना है। ये जो कंट्रोल सेंटर है यहाँ पे देखिए ओल्ड है और न्यू वर्जन है। ओल्ड वर्जन आप कर देते हैं तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके का ये ऑप्शन आएगा और इसे आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये होता है कि आपका अगर फ़ोन में सिम लगा है तो यहाँ पे आपका डाटा दिखाएगा कि एक दिन में कितना यूज़ हुआ, मंथ में कितना यूज़ हुआ। तो ये वाला फीचर्स आपको ओल्ड वाला में मिल जाएगा। तो आपको अगर ओल्ड करना है तो ओल्ड कर लीजिएगा। नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स सेटिंग के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉलपेपर और थीम का ऑप्शन मिल जाता है। आपको अगर वॉलपेपर वगैरह सेट करना है तो इसके लिए कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है। सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारा वॉलपेपर है जिसे आपको पसंद है, डायरेक्ट टैप कीजिए और यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए, ये लग जाएगा। इसी के साथ दोस्तों बैक करते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं थीम का ऑप्शन है। थीम में भी दोस्तों यहाँ पे आपको काफ़ी सारा थीम मिल जाता है। आपको जो पसंद है यहाँ पे डायरेक्टली टैप कीजिए, डाउनलोड कीजिए और अप्लाई कर दीजिए, ये सेट हो जाएगा। फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर के अंदर ही है। यहाँ पे देखिए लास्ट ऑप्शन मिल जाता है स्टेटस बार। इस स्टेटस बार पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सेकेंड ऑप्शन है शो कनेक्शन स्पीड। यहाँ पे आप देख सकते हैं ना जो वाईफाई मेरा कनेक्ट है क्या स्पीड में नेट दे रहा है, ये यहाँ पे नहीं शो कर रहा है। तो ये सेकेंड ऑप्शन आप अगर ऑन कर देते हैं कनेक्शन स्पीड, तो यहाँ पे देखिए स्पीड यहाँ पे शो करने लगा। तो इस तरीके से आप ऑन कर सकते हैं। बैटरी इंडिकेटर का ऑप्शन मिल जाता है, आपको अपने हिसाब से बैटरी इंडिकेटर सेट करना है कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए हाइट नॉच का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये नॉच आपको पसंद नहीं है, इस तरीके से इस बटन को प्रेस कर दीजिए, ये हाइड हो जाएगा। नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर डार्क मोड का भी ऑप्शन मिल जाता है। इस पर टैप करने के बाद फ़ोन जो है पूरा ब्लैक हो जाता है, मतलब पूरा डार्क मोड हो जाता है। बहुत कोई बोलता है कि रिफ्रेश रेट सेट कैसे करें, तो यहाँ पे देखिए डिस्प्ले के अंदर ही रिफ्रेश रेट का ऑप्शन मिल जाता है। आप अगर कस्टम कर देते हैं तो यहाँ पे सेट कर सकते हैं, सिक्सटी हर्ट्स चाहिए या वन ट्वेंटी हर्ट्स। इसके अलावा गाइस सेटिंग के अंदर ऐप का ऑप्शन मिल जाता है। ऐप के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं डुअल ऐप का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे आप अगर क्रिएट करते हैं तो इतना सारा एप्लीकेशन आ गया जो इंस्टॉल्ड है, उसे आप अगर ऑन कर देते हैं तो वो है स्विच होके डुअल ऐप में कन्वर्ट हो जाएगा। और आखिरी में यहाँ पे आपको ऐप लॉक का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो इसके लिए कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे सिंपली आप अपना पैटर्न वगैरह सेट कर लीजिए और फ़ोन में जो एप्लीकेशन है उस पर लॉक लगा सकते हैं। स्क्रीन को इस तरीके से पिंच कीजिएगा तो यहाँ पे आप मार्क करके इसे आप एक साथ कहीं पे भी ले जाके रख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए सेटिंग के अंदर आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाता है। मोड का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए काफ़ी सारा ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे देखिए सिस्टम नेविगेशन है, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं तीन बटन जो है इसे गायब करके फुल स्क्रीन मोड करना है। गेसर पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से ये बटन गायब हो जाएगा और लाइन आ जाएगा। अगर आपको होम स्क्रीन में जाना है इस तरीके से स्वैप कर दीजिए, ये होम स्क्रीन में आ जाएगा। रिसेंट बार ओपन करना है, इस तरीके से स्वैप अप एंड होल्ड करके रखना है, ये देखिए रिसेंट बार ओपन हो जाता है। और आपको अगर कोई भी एप्लीकेशन से बैक करना है तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से स्वैप लेफ्ट या फिर राइट कीजिएगा तो ये बैक होते रहेगा। तो गाइस इसी तरीके का आपको भर भर के फीचर्स मिल जाता है Redmi Note 13 5G phone में। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपको इन सारे फीचर्स में से कौन सा फीचर बेस्ट लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।